नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। माघ माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को तिल चौथ का त्यौहार मनाया जाता है। इस व्रत को वक्रतुंड चतुर्थी, तिलकुटा चौथ, तिल चौथ और Sakat chauth के नाम से भी जाना जाता है। Sakat chauth 31 जनवरी 2021 को है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पूजन की विधि क्या है, चंद्रोदय का समय क्या रहेगा और क्या खाएं और क्या ना खाएं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। जो व्यक्ति नियमित रूप से चतुर्थी का व्रत नहीं कर पाते हैं, वो यदि माघी चतुर्थी का व्रत कर लेते हैं तो ही साल भर की चतुर्थी व्रत का फल उन्हें प्राप्त हो जाता है। तो चलिए जानते हैं कि Sakat chauth की पूजन विधि क्या है। Sakat chauth की पूजन विधि के अनुसार इस दिन व्रती को सुबह सूर्योदय से पहले उठ जाना चाहिए। सुबह सुबह ही स्वयं को शुद्ध करते हुए स्नान करें और भगवान गणेश का स्मरण करें। स्नान के बाद भगवान गणेश की पूजन का विधान है। पूजन के बाद महिलाएं पूरे दिन का निर्जला व्रत रखती हैं। पूरे दिन के निर्जला उपवास के बाद शाम को फल, फूल, तिल, गुड़ आदि से भगवान गणेश की विधि विधान से पूजा अर्चना किया जाता है। गणपति जी की पूजा में दूब चला चढ़ाना शुभ माना जाता है। इसके बाद चांद को जल चढ़ाकर जल ग्रहण किया जाता है। सकट चतुर्थी के दिन तिल का दान करना चाहिए। इसके साथ ही ये मान्यता है कि सकट चतुर्थी के दिन कंदमूल का सेवन नहीं करना चाहिए। कंदमूल वो चीज़ें हैं जो ज़मीन के अंदर होती है, जैसे प्याज, गाजर, शलजम, लहसुन, मूली वगैरह। Sakat chauth या तिल चौथ 2021 में 31 जनवरी 2021 दिन रविवार को है। चतुर्थी तिथि का प्रारंभ होगा 31 जनवरी की रात आठ बजकर चौबीस मिनट पर और समाप्ति होगी 1 फरवरी की शाम छह बजकर चौबीस मिनट पर। चंद्रोदय का समय रहेगा 31 जनवरी 2021 दिन रविवार को रात के आठ बजकर चालीस मिनट पर। Sakat chauth के दिन गणपति को तिल के लड्डुओं का भोग लगाना चाहिए। ये विशेष फल देने वाला माना जाता है। इसके साथ ही ये भी कहा जाता है कि व्रत खोलने से पहले जब आप चांद को जल दे रहे हो तब भी हाथ में तिल रखें। मान्यता है कि इस दिन व्रत खोलते समय भी सबसे पहले तिल के लड्डू खाने से व्रत का प्रताप बढ़ता है। माघी चौथ के अवसर पर व्रतधारी को चंद्र दर्शन और गणेश पूजा के बाद व्रत समाप्त करना चाहिए। इसके अलावा पूजा के समय भगवान गणेश के 12 नामों का जाप भी अवश्य करें। मेरे वीडियो में अंत बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।